नमस्कार साथियों, मैं संदीप नोखवाल, आप देख रहे हैं H B N twenty four news. अभी सिरसा के अंदर झोपड़ा जो है मीरपुर रेलवे ट्रैक लाइन के बांध पर मौजूद हूँ। यहाँ पे एक साइड आप देख पा रहे हैं घग्गर नदी है और इसका पानी जो है डेढ़ किलोमीटर तक दोनों साइड फैल चुका है और इस साइड जो है बांध है, किसान भाई यहाँ पर बिल्कुल मजबूती कर रहे हैं और मानना है कि प्रशासन जो है इन चीज़ों में कोई मदद नहीं कर। दूसरी साइड आपने देखा होगा प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद था, हर प्रकार के प्रबंध किए गए, लाइट से लेकर हर प्रकार के प्रबंध किए गए, लेकिन यहाँ पर आपको कोई भी प्रशासन का बड़ा अधिकारी नज़र नहीं आएगा। और यहाँ अगर इतिहास देखा जाए तो उन्नीस सौ तिरानवे में जो सिरसा के अंदर जो बाढ़ आई थी वो इसी बांध के टूटने के कारण आई थी और अभी इसी बांध को मजबूती करने में किसान और ग्रामीण भाई लगे हुए हैं। तो इनसे पूछूंगा और इस बांध के बारे में जानते हैं कि कब से ये समस्या आ रही है, कब से प्रॉब्लम है, प्रशासन क्या इसमें कार्रवाई। नमस्कार भाई साहब।
नमस्कार।
तो भाई साहब, जैसे कि आप लगे पड़े हो तो इसमें प्रशासन का कोई भी यहाँ पर बंदा दिखाई नहीं दे रहा है, पर जैसे कि उधर देखा था मैंने खुद मंत्री रणजीत सिंह चौटाला जी आए हुए हैं, वहाँ पर जो छोटी नहर जा रही है ना उसको बंद करने का काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है, इसके बारे में क्या कहेंगे?
हम्म, हम्म। ऐसे है जी, आज हमें यहाँ लगभग पाँच दिन हो गए हैं, दिन रात एक किए हुए।
हम्म, हम्म, हम्म,
प्रशासन का जो नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है वो बंदा हमारे पास एक दिन आया है।
हम्म, हम्म,
हमने उससे कुछ डिमांड्स रखी थी, लाइट के लिए कहा था, लाइट हमारी बनती लगभग दो किलोमीटर की, हमें मिली है दो सौ मीटर की जो तार मिली हमें, ठीक है।
हम्म, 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 हम्म,
हमारे पास यहाँ रात को लाइट नहीं होती।
हम्म,
हम इतने ये जो जितना आप ये देख रहे हो, जो ये मिट्टी डाली है, सब ग्रामीणों ने अपने सहयोग से, अपने खर्चे से, प्रशासन ने हमें यहाँ कुछ नहीं दिया सिवाय दो सौ मीटर तार के और कुछ बल्ब के।
हाँ, हाँ। हम्म, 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 हम्म,
उसके अलावा एक दो आला अधिकारी आते हैं, लेकिन वो बड़े बांध से होके वहीं से चले जाते हैं। हमारे पास यहाँ कोई नहीं आया मिलने जुलने के लिए कि आपको क्या दिक्कत है क्या नहीं है।
हम्म,
हमारे सामने सहारनी का जो बांध है वहाँ पे सरकारी अमला सारा नियुक्त है।
हम्म,
वहाँ पे हमें यहाँ कोई चाय पानी किसी तरह की कुछ भी सुविधा नहीं है।
हम्म, हम्म,
हम घग्गर पे बैठे हैं, यहाँ तो पानी हमारे पास नहीं है पीने के लिए।
हम्म,
प्रशासन हमारा हमें तो कभी देखा ही नहीं। और जबकि प्रशासन को पता है, सब उनके पास रिकॉर्ड है ना कि नाइन्टी थ्री में यहीं से ही ये पानी टूट के सिरसा कुछ गया था, एयरफोर्स स्टेशन सहित आधा सिरसा तबाह हो गया था।
हम्म,
लेकिन अभी भी उनके कान पे जूं नहीं रेंग रही, पता नहीं क्यों, उनके दिमाग में क्या सोच है इस चीज़ का हमें इसका नहीं पता इस चीज़ का।
तो जैसे कि अभी जो आपने प- प्रबंध तो किया हुआ, लेकिन क्या मानते हैं पानी टिक पाएगा या नहीं टिक पाएगा, इसके लेकर क्या कहेंगे?
देखिए जी, हम अपने जज्बे से बैठे, हम कहेंगे टिकेगा, हम इसको टूटने नहीं देंगे।
हम्म, हम्म,
लेकिन जो पीछे रिपोर्ट्स आ रही हैं पानी की प्रशासनिक अधिकारियों के उनके थ्रू, उस हिसाब से तो खतरा है।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन हम यहाँ कब तक बैठेंगे, हम यहाँ कितना जज्बा करेंगे? नीचे धान है, इधर पानी है, मिट्टी है नहीं।
हम्म,
अभी यहाँ पे जेसीबी नहीं चल पाएगी क्योंकि ये नीचे पानी से जाके ना ये सारा हो गया है, दलदल हो गया सारा।
हम्म,
हमें ये भी दिक्कत आ रही है। सुबह हमारे गांव की लेडीज़ सभी ने आके ये तसले लेके और कस्सी लेके उन्होंने मिट्टी ये सारी ये डाला है।
हम्म,
तो प्रशासन हमारे लिए तो है ही नहीं।
तो आसपास के गांव तो सहयोग कर रहे हैं ना आपका?
देखो जी, आसपास का जो जिनका ये एरिया है वो लोग सहयोग कर रहे हैं, जनता का हमें सहयोग है, हम ऐसे नहीं कह रहे सहयोग कर रहे हैं, जनता का सहयोग है, लेकिन जो प्रशासनिक सहयोग है वो एक अलग चीज़ है।
हम्म हम्म हम्म
अभी जो जेसीबी है अभी नीचे से मिट्टी नहीं उखाड़ पाई क्योंकि बहुत नीचे है वो, इसके लिए हमें कुछ बड़ी मशीनें दी जाएं जो कि उनका बकेट नीचे से आके ऊपर मिट्टी डाल सके।
तो जैसे कि पीछे मैं उस गांव में गया था, वन सुधार से आगे गांव, जहां से एक छोटी नहर जाती है, जहां पे बांध को अभी रोकने की कोशिश की जा रही है।
जी।
हालांकि रुका नहीं था जब तक मैं मौजूद था, लेकिन अब रोक लिया गया तो पता नहीं।
ठीक है।
वहाँ पर भी गांव लोग शिकायत कर रहे थे कि हम प्रशासन से कल से लगे हुए हैं कि इसका कुछ कंट्रोल किया जाए, लेकिन प्रशासन ने कुछ नहीं किया।
जी जी। जी।
और आज वो प्रशासन वहाँ पर जुटा खड़ा है, जब नहर टूट गई, जब पानी खेतों में चला गया, गाँव डूबने को खतरा है, तो आज प्रशासन लगा हुआ है।
जी जी। जी।
तो इसके इसको लेकर क्या कहें, आज मंत्री साहब भी पूछे तो मंत्री साहब पहले क्यों नहीं पूछते, बाद में पूछते हैं, क्या समस्या है ये सिरसा हल्के की?
देखिए जी, अभी मंत्री साहब भी वहाँ पहुँचे हैं, सरकारी अमला भी वहीं पर मौजूद है। वहाँ पे तो हल्का सा टूटा है, उन्होंने कुछ वो जो डैमेज है उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यहाँ जो डैमेज होगा इसको कोई कंट्रोल करने का कोई सिस्टम बनेगा ही नहीं। उसके बाद चाहे एयरफोर्स वाले आ जाएं, वो चाहे सरकारी अमला सारा, उसके बाद इसका कोई जुगाड़ नहीं है, नुकसान ही नुकसान है। उसमें जान माल का भी फिर तो होगा, उसमें तो अभी जान माल का बचत है हमारे यहाँ, लेकिन उसमें फिर वो भी शामिल होगा।
चलिए ठीक है जी, धन्यवाद। तो आपने देख सकते हैं कि जो ये बांध है, बांध की मजबूती लगातार कोशिश हो रही है कि बांध की जो मजबूती बनी रहे, लेकिन फिर भी यहाँ पर किसान और ग्रामीण भाइयों का कहना है कि दलदल जो है बांध में बनी। आप देख सकते हैं पानी के अंदर सेम भी चढ़ चुकी है बांध, और हालांकि अगर पीछे से ज़्यादा बरसात होती है, ज़्यादा पानी का बहाव आता है, तो ये बांध शायद टिके या ना टिके इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन प्रशासन के जो अधिकारी है, सिंचाई अधिकारी है, इस चीज़ को लेकर कोई सुध नहीं दे रहे। आगे जो है आप आगे आपको एक बांध भी नजर आएगा, बताया जा रहा है कि वो बांध इस बांध से काफ़ी छोटा है, अगर ये टूटा तो वो बांध कुछ भी नहीं है, वो बांध वैसे ही बह जाएगा, उस बांध का कोई योगदान भी नहीं है, जिसको लेकर प्रशासन लगातार जो कह रहा है कि हम उस बांध पे पैरवी करेंगे, लेकिन अभी तक ध्यान नहीं दिया जा रहा है। और इस समस्या को लेकर जो है किसान भाई काफ़ी परेशान है और देखते हैं कि प्रशासन इनकी समस्या का समाधान कर पाता है नहीं कर पाता है। आखिर क्या उनके मन में है, क्या अधिकारी हमेशा की तरह जब कोई अनहोनी हो जाएगी क्या तब पहुंचेंगे, तब कंट्रोल करेंगे डैमेज को, लेकिन इस चीज़ को पहले ही वक्त रहते समय रहते क्यों नहीं देखा जा रहा है, ये एक बहुत बड़ा सवाल यहाँ पर जनता के लिए पैदा होता है। इसको लेकर आप लिख सकते हैं। जुड़े रहिएगा HBN 24 news के साथ, बने रहिएगा। जय हिंद।